दोस्तों, पुराने नोट और सिक्के बेचने के नए नियमों के तहत अब इन नोट और सिक्कों को बेचना बेहद ही आसान हो चुका है। पहली बात तो जो लोग वीडियो को पूरा देखेंगे वही लोग वीडियो के नीचे कमेंट कर पाएंगे और ये जो फ्रॉड लोग होते हैं आपके कमेंट्स का जवाब देते हैं और जब आप इनसे कांटेक्ट करते हैं तो आपसे पुराने नोट और सिक्के बिकवाने के बदले में रजिस्ट्रेशन शुल्क मांगते हैं। इनसे आपको बचाने के लिए अब न्यूमिस्मेटिक सोसाइटी ऑफ इंडिया की तरफ से ऐसा नियम निकाल दिया गया है कि जो लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे सिर्फ वही लोग कमेंट कर पाएंगे और जैसे ही आप वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे रियल बायर झट से आपके कमेंट का रिप्लाई देगा या फिर कमेंट में आपने पूरी जानकारी लिखी है तो आपसे कांटेक्ट कर लेंगे और आपके नोट और सिक्के हैंड टू हैंड बिक जाएंगे। दोस्तों, पहले भी पुराने नोट और सिक्के बेचने के कई सारे अलग अलग नियम बनते रहते थे और उन नियमों के कई सारे लोग जो है फॉलो करते थे और उनके नोट नहीं होती है। रेयर नोट और सिक्के में क्या चीज़ कॉमन होती है, क्या चीज़ होती है जो यूनिक होती है, वो सब आपको पता होना चाहिए। जब इतनी नॉर्मल चीज़ें ये लोग बताते हैं तो आपको भी आसानी से समझ जाना चाहिए कि ये लोग रियल बायर नहीं है। उसके अलावा कई सारे लोग ये भी कहते हैं कि हम रियल बायर है और फिर वो जाकर के कहते हैं कि ये नोट के ऊपर लिखा है मैं धारक को इतने रुपये अदा करने का वचन देता हूँ। तो दोस्तों, ये सभी नोटों पर लिखा होता है, ये एकदम नॉर्मल चीज़ है। यूनिक चीज़ होती है उसके ऊपर गवर्नर के जो सिग्नेचर होते हैं वो, और उसके अलावा जो नोट के ऊपर सीरियल नंबर होती है वो होते हैं यूनिक। और कई सारे लोग ये भी बताते हैं सिक्के के ऊपर कि इसके ऊपर आप देख सकते हैं पचास पैसे का कॉइन है, यहाँ पर आपको अंकों में पचास लिखे हुए दिख रहा होगा, इधर भारत और इंग्लिश में इंडिया लिखा हुआ है। तो दोस्तों, ये चीज़ें सभी सिक्कों पर लिखी होती है। अगर इंडिया का कॉइन है तो उस पर हिंदी और इंग्लिश में दोनों लैंग्वेज में लिखा हुआ होगा। पचास पैसे का कॉइन होगा तो उस पर पचास पैसे ही लिखा होगा। तो ये नॉर्मल चीज़ें बताने वाले लोग फ्रॉड होते हैं, उनसे आप सावधान रहें। बाकी रियल बायर से कैसे कांटेक्ट करना है वो चीज़ मैं आपको आगे बता देता हूँ। जो आज हम बायर लेके आए हैं उसकी पूरी डिटेल आपको देंगे, इनके फ़ोन नंबर निकालने की भी पूरी जानकारी आपको बता देंगे, जिससे कि आप आराम से इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कभी भी अपने नोट और सिक्के आप बेचने के लिए इनको कॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ आप करेंसी भी देख लेना, क्योंकि दोस्तों जिन नोट और सिक्कों की इन्हें आवश्यकता है सिर्फ वही नोट और सिक्के ये खरीदेंगे। उसके अलावा अगर कोई रेयर करेंसी आपके पास में है और ये बायर नहीं खरीद रहे हैं तो उसके लिए आप करेंसी बायर्स पेज और real coin company जो फेसबुक पेज है उस पर जाकर के बेच सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये करेंसी देख लेते हैं। यहाँ पर आपको एक एक करके वो नोट और सिक्के दिखा रहे हैं जिन्हें आज ये बायर कलेक्ट करने वाले हैं। आप डायरेक्ट इन्हें फ़ोन करके बेच सकते हैं। इनमें से चाहे एक भी नोट या फिर सिक्का आपके पास में हो तो आप कॉल कर सकते हैं, डायरेक्ट इनसे बात कर सकते हैं। सबसे पहला कॉइन है दोस्तों 25 पैसे का, जो 1959 में जारी किया गया था और इसके ऊपर कोई भी मिंट मार्क नहीं है। आप ये कॉइन देख सकते हैं, इसी डिजाइन वाला अगर ये कॉइन आपके पास में है 25 पैसे का तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं और इसे बेच सकते हैं। दोस्तों, एक बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल कॉइन देखने में, लेकिन फिर भी वो रेयर है और उसके बदले में आपको एक लाख सत्तर हज़ार रुपये कीमत मिलेगी। पाँच रुपए का ये कॉइन है और इस कॉइन के पीछे की तरफ़ आप देखेंगे तो यहाँ पर जो 1997 है, इस ईयर में ये जारी किया गया था और नीचे आपको मिंट मार्क भी दिख रहा होगा डॉट का तो ये डॉट का मिंट मार्क होना चाहिए, तब इसके बदले में एक लाख सत्तर हज़ार रुपये आपको कीमत दी जाएगी। उसके अलावा दोस्तों, एक रुपए का गेहूँ की बाली वाला कॉइन आपके पास में है तो गेहूँ की बाली वाले कॉइन बहुत सारे हैं अलग अलग सन में जारी किए गए, लेकिन आपके पास में 1978 में जारी किया गया डॉट के मिंट मार्क वाला कॉइन है तो उसे आप बेच करके दो लाख तीस हज़ार रुपए प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, सुभाष चंद्र बोस जी की पोर्ट्रेट वाला अगर दो रुपए का कॉइन आपके पास में है, जो 1997 में जारी किया गया है, और इसके ऊपर भी कोई सा भी मिंट मार्क नहीं है, और इस कॉइन के बदले में पूरे ढाई लाख रुपए आपको दिए जाएँगे। श्री माता वैष्णो देवी के श्राइन बोर्ड वाला अगर आपके पास में पांच रुपए का कॉइन है तो उसे भी आप बेच सकते हैं, और इसके बदले में तीन लाख रुपए आपको मिलेंगे। डॉट का मिंट मार्क होना चाहिए। वैसे तो श्री माता वैष्णो देवी के श्राइन बोर्ड वाले काफी सारे सिक्के जारी किए गए थे, लेकिन डॉट के मिंट मार्क वाला पांच रुपए का ये गोल्डन कलर वाला कॉइन होगा, तभी आप उसे बेचकर तीन लाख रुपए तक प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, लुइस ब्रेल वाला ये कॉइन अगर आपके पास में है दो रुपए का, तो इस कॉइन के बदले में भी दो लाख रुपए आपको कीमत मिलेगी। पीछे की तरफ आप अच्छे से देख सकते हैं, इस तरह की तस्वीर बनी हुई है, तो इस कॉइन को भी आप बेच सकते हैं। हमें कमेंट करके जरूर बताएं। उसके अलावा दोस्तों, जो आपको तरीका बताया था फेसबुक पर बेचने का, वहां पर भी आप बेच सकते हैं। दो रुपए का ये वाला कॉइन दोस्तों देखने में काफी ज्यादा नॉर्मल दिख रहा होगा, लेकिन अगर 2016 में जारी किया गया यही डॉट मिंट मार्क का कॉइन आपके पास में है, तो इसे बेचकर आप सत्तर हजार रुपए तक प्राप्त कर सकते हैं। इस तरह से दोस्तों कॉइन्स काफी सारे हैं, उनकी बात करें तो, और यहाँ पर आप सभी कॉइन्स देख रहे हैं, जिसमें से एक विशेष तरह से आपको बताऊं तो ये गेंडे वाला कॉइन है जो 1994 में जारी किया गया, डॉट के मिंट मार्क वाला अगर 25 पैसे का कॉइन है, इसके बदले में आपको ढाई लाख रुपए कीमत दी जाएगी। नोटों में बात करें तो ट्रैक्टर वाला नोट आपको पता ही है दोस्तों, जिसमें अगर गांधी जी की फोटो बनी हुई होगी तो सुब्बा राव गवर्नर जनरल के सिग्नेचर वाला नोट होना चाहिए, और अगर उसके ऊपर अशोक पिलर बना हुआ हो तो मल्होत्रा जी के सिग्नेचर होने चाहिए, या फिर विमल जालान के सिग्नेचर वाला आपके पास में नोट है गांधी जी की फोटो वाला, तो वो भी आप बेच सकते हैं। ये तीनों जो गवर्नर के सिग्नेचर आपको दिखाए, इनमें सीरियल नंबर नॉर्मल होगी तब भी आप बेच करके दो से ढाई लाख रुपए एक नोट के बदले कमा सकते हैं। लेकिन अगर इसके अलावा आपके पास में किसी भी गवर्नर जनरल के सिग्नेचर हो और उसमें सीरियल नंबर यूनिक हो, सात सौ छियासी की हो, फैंसी या सुपर फैंसी हो, तब उसके बदले में आपको अच्छी खासी कीमत मिल जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों बीस रुपए का अगर आपके पास में चक्कर वाला नोट है जिसके ऊपर सी रंगराजन के सिग्नेचर किए हुए होंगे, तो उस नोट के बदले में आपको दो लाख रुपए कीमत दी जाएगी। और दोस्तों ये जो नोट देख रहे हैं संसद भवन वाला पचास रुपए का, इस नोट के पीछे यहाँ पर विमल जालान के सिग्नेचर किए हुए, अगर सेम इसी तरह का नोट है और नॉर्मल सीरियल, सीरियल नंबर है, तब भी उसके बदले में आपको एक लाख और तीस हजार रुपए कीमत मिल जाएगी। यहीं पर अगर कोई सुपर फैंसी, सेमी फैंसी या सात सौ छियासी की सीरियल है, यूनिक सीरियल नंबर मिल जाती है, तो उसके बदले में तीन से साढ़े तीन लाख रुपए तक भी आपको मिल जाएंगी।
दोस्तों, और भी नोट काफ़ी है, जैसे कि दस रुपये का पिकॉक वाला नोट हो गया और दस रुपये का ही आपके पास में जहाज़ वाला नोट हो गया, या फिर पाँच सौ रुपये के नए वाले कोई से भी नोट हो गए जिनमें यूनिक सीरियल नंबर है तो आप बेच सकते हैं। यूनिक सीरियल नंबर में दोस्तों आप ये देख सकते हैं 500 और 502, इस तरह से अगर सीरियल है तो वो सेमी फैंसी सीरियल कहलाती है, और साथ ही साथ अगर सात सौ छियासी की सीरियल में है तो भी आप बेच सकते हैं। जरूरी नहीं है कि सात सौ छियासी नोट के सीरियल के स्टार्टिंग में हो या फिर एंडिंग में हो, बीच में भी हो तब भी आप बेच सकते हैं और सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये आपको इसके बदले में मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये तमाम नोट और सिक्के बेचने के लिए और रियल बायर से कांटेक्ट करने के लिए, बिना फीस अपने नोट और सिक्के बेचने के लिए आपको करना क्या है, हमारा ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, वीडियो के टाइटल पे क्लिक कीजिए, टाइटल के आगे एक छोटा सा तीर का निशान आपको दिख रहा होगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे वीडियो का डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन में दोस्तों सबसे ऊपर आपको ब्लू कलर में दो लिंक दिखाई दे रहे हैं, उनमें से आप किसी भी एक लिंक पर क्लिक करेंगे तो वीडियो का जो आप है direct numismatic society of India की ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। दोस्तों वेबसाइट पर जाते ही आपको भारत सरकार की जो ऑफिशियल एप्लीकेशन है पुराने नोट और सिक्कों की, उसे डाउनलोड करने का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। वहां से आप उस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए और इंस्टॉल करने के बाद अपने फ़ोन नंबर डाल के आप जैसे ही लॉगिन करेंगे आपको दो सौ पचास रुपये मिलेंगे गिफ्ट के तौर पर, जिन्हें आप हैंड टू हैंड अपने फ़ोन पे, Paytm, Google Pay, bank account में ले सकते हैं। और उसके बाद आप जैसे ही अपने नोट और सिक्कों की फोटो या फिर वीडियो उस एप्लीकेशन पर अपलोड करेंगे तो रियल बायर खुद सामने से आपसे कांटेक्ट करेंगे और आपके नोट और सिक्कों के बारे में आपसे जानकारी लेंगे। दोस्तों यहाँ पर छह सौ छप्पन जो इंडिया के ओरिजिनल रजिस्टर्ड बायर है वही मिलेंगे, कोई भी फ्रॉड बायर आपको नहीं मिलेगा और कोई भी बायर ना तो आपके डॉक्यूमेंट मांगेगा और ना ही एक रुपया भी आपसे रजिस्ट्रेशन शुल्क की डिमांड करेगा। तो thank you, जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।